तो गाइस आपने येलो कलर में तो यार काफ़ी सारी बाइक देखी होंगी बट यार जो यहाँ पर road presence Hero Karizma XMR के येलो कलर की है भाई, उसका अलग ही फील है। और गाइस अगर आप इस बाइक को बहुत ही जल्दी परचेस करने का सोच रहे हो वो भी लोन पर तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए होने वाली है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे डिटेल में बात करने वाला हूँ कि आप इस बाइक के लिए कितने कम से कम Downpayment कर सकते हो और फिर वो Downpayment करने के बाद कितनी इस बाइक की मंथली ईएमआई आपको पे करनी पड़ेगी। तो गाइस वीडियो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होने वाली है और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Gaadi Start को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को यार प्लीज लाइक करना। तो चलिए वीडियो को शुरू किया जाए। तो ये रही हमारे सामने all new Hero Karizma XMR और यहाँ पर दोस्तों ये वाली जो बाइक है वो मार्केट में तीन कलर में अवेलेबल है। पहला कलर है मैट फैंटम ब्लैक, सेकंड है टर्बो रेड और जो थर्ड कलर है वो है Iconic Yellow. और गाइस यहाँ पर तीनों ही कलर में बाइक का लुक यहाँ पर काफी बढ़िया नजर आता है। और गाइस अगर बात करें इस बाइक की फ्रंट लुक के बारे में तो यहाँ पर गाइस हमें कुछ ऐसी बाइक यहाँ पर फ्रंट लुक देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर गाइस आपको न्यूली डिजाइन हेडलाइट बाइक में देखने को मिलती है और फ्रंट लुक आपको बाइक का कैसा लगा ये आप हमें प्लीज़ comment करके शेयर कीजिएगा। और बात करें बाइक की साइड प्रोफाइल के बारे में तो कुछ ऐसे में बाइक यहाँ पर साइड प्रोफाइल देखने को मिलती है। यहाँ पर बड़ा सा XMR का ब्रांडिंग यहाँ पर आपको साइड प्रोफाइल पे देखने को मिलती है। और बात करें बाइक की रियर लुक के बारे में तो गाइस कुछ ऐसे में यहाँ पर बाइक की रियर लुक देखने को मिलती है। और यहाँ पर दोस्तों अगर बात करें इस बाइक के इंजन के बारे में तो ना ये सेगमेंट की काफी पावरफुल बाइक है और यहाँ पर काफी बढ़िया पावर हमें इस बाइक से देखने को मिलती है। और तो बात करें बाइक के इंजन के बारे में तो इस बाइक के अंदर two ten CC single cylinder four stroke four valve liquid cooled DOHC engine में इस बाइक के अंदर देखने को मिलता है। और ये जो इंजन है वो प्रोड्यूस करता है 25.5 PS की मैक्सिमम पावर और 20.4 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क आपको इस बाइक से देखने को मिलता है। इसके अलावा इस बाइक में दिया हुआ है six speed gear box, eleven litre का फ्यूल टैंक यहाँ पर बाइक में दिया हुआ है। और बात करें बाइक के कर्व वेट के बारे में तो इस बाइक का 163.5 केजी का हमें कर्व वेट यहाँ पर इस बाइक से ऑफर किया हुआ है। और दोस्तों अगर बात करें इस बाइक की माइलेज फिगर के बारे में तो गाइस जैसे कि इस बाइक के अंदर काफी पावरफुल इंजन है तो यहाँ पर माइलेज आप इस बाइक से ज्यादा एक्सपेक्ट मत कीजिएगा। तो आपको इस बाइक से 30 से लेकर 35 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज यहाँ पर देखने को मिलेगी। और बात करें बाइक की टॉप स्पीड के बारे में तो इस बाइक की top speed Yamaha R one five version four और Bajaj Pulsar R S two hundred से भी ज्यादा है। और ये बाइक ना आसानी से 150 प्लस किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है वो टच कर लेती है। और गाइस आपको बाइक कैसी लगी प्लीज हमें comment करके शेयर कीजिएगा। तो सबसे पहले बात करें karizma XMR के डिटेल ऑन रोड प्राइस के बारे में तो अभी इस बाइक का जो एक्स शोरूम प्राइस है वो चल रहा है one lakh seventy nine thousand and nine hundred rupees. और गाइस अगर आप ये बाइक परचेस करते हो तो आपको बारह हजार रुपए के आसपास का इंश्योरेंस चार्जेस पे करना पड़ता है, जिसमें से आपका एक साल के लिए रहता है जीरो डैप इंश्योरेंस और आपका पांच साल के लिए रहता है थर्ड पार्टी इंश्योरेंस। और बात करें आरटीओ चार्जेस के बारे में तो आपको उस बाइक के लिए पे करने पड़ते हैं सोलह हजार रुपए के आसपास के आरटीओ चार्जेस। इसके अलावा दोस्तों अदर चार्जेस के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर आपको हजार रुपए पे करने पड़ते हैं नंबर प्लेट चार्जेस के।
और यहाँ पर हज़ार रुपये अलग से आपको अदर चार्जेस पे करने पड़ते हैं, जहाँ पर दोस्तों काउ सेस, टेम्परेरी चार्जेस और ऐसे एक दो और यहाँ पर चार्जेस आ जाते हैं। तो ये सब मिला जो इस बाइक का अप्रोक्सीमेटली ऑन रोड प्राइस है वो दोस्तों यहाँ पर हो जाता है दो लाख दस हजार रुपए के आसपास। और गाइस अगर आप इस बाइक को परचेज करना चाहते हो लोन पर तो गाइस अभी आप ना इस बाइक के लिए कर सकते हो लगभग तीस हजार की Downpayment. अगर आप तीस हजार की Downpayment कर देते हो तो आपकी जो पर मंथ ई एम आई है वो बनेगी छः हज़ार तीन सौ रुपये, वो भी अगले छत्तीस महीनों के लिए। और बात करें सेकंड ई एम आई प्लान के बारे में तो गाइस वहाँ पर आप कर सकते हो इस बाइक के लिए साठ हज़ार की Downpayment और साठ हज़ार की Downpayment करने के बाद जो इस बाइक की पर मंथ ई एम आई है वो बनेगी पाँच हज़ार दो सौ रुपये, वो भी अगले छत्तीस महीनों के लिए। और बात करें थर्ड ई एम आई ऑप्शन के बारे में तो गाइस वहां पर आप इस बाइक के लिए कर सकते हो एक लाख रुपए की Downpayment और जो आपकी पर मंथ ई एम आई है वो बनेगी पाँच हजार दो सौ पचास रुपए, वो भी दोस्तों अगले चौबीस महीनों के लिए। और दोस्तों यहाँ पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपको लगेगा एट पॉइंट नाइन परसेंट के आसपास। और यहाँ पर जो मैंने आपको पर मंथ ई एम आई बताई है वो गाइस यहाँ पर वेरी कर सकते और वो डिपेंड करता है कि भाई बैंक वाले ने आपको किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन दिया है। और गाइस अगर आपको ये वाली बाइक पसंद आई है और आप इस बाइक को परचेज करना चाहते हो तो आपको जो पर मंथ सैलरी है ना वो भाई होनी चाहिए कम से कम नहीं तो तीस से लेके चालीस हजार के बीच में। तो अगर आपकी इतनी सैलरी है तो आपका आसानी से इस बाइक के लिए लोन हो जाता है। और इतनी सैलरी इस बाइक के लिए इसलिए होनी चाहिए क्योंकि यहाँ पर गाइस ये काफी प्रीमियम बाइक हीरो मोटो को अपने लॉन्च किया और यहाँ पर इस बाइक के खर्चे भी यहाँ पर काफी ज्यादा होने वाले हैं और यहाँ पर बाइक काफी पावरफुल है तो गाइस यहाँ पर सर्विस का और भी बहुत सारे खर्चे आ जाते हैं। तो इस करके इस बाइक को ऑन करने के लिए आपकी सैलरी तीस हजार के आसपास तो होनी चाहिए ताकि आप इजिली इस बाइक के एक्सपेंसिव और अपने एक्सपेंसिव कवर कर लें। तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो गाइस अगर आप ऐसी और वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Gaadi Start को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।